Hey everyone, welcome to Study Vibes English for class 8. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे itsohappened बुक का चैप्टर 6 thefight. ये एक बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है और इस वीडियो में हम इस चैप्टर के PART-1 को डिस्कस करने वाले हैं। इस चैप्टर के जो ऑथर हैं या जो राइटर हैं वो हैं ruskinbond, और ruskinbond जो हैं वो एक इंडियन ऑथर हैं लेकिन ब्रिटिश डिसेंट के। तो ये जो चैप्टर की स्टोरी है ये दो लड़कों के बारे में है। ये जो दो लड़के हैं उनमें से एक का नाम है ranji और दूसरे का नाम है suraj। अब जो suraj है उसका नाम आपको चैप्टर के स्टार्टिंग में देखने को नहीं मिलेगा, उसको बार-बार क्या कह के बुलाया जा रहा है, वॉरियर। ठीक है, जब भी वॉरियर की बात आए तो मतलब कि उस लड़के का नाम suraj है। ठीक है, और एक है हमारा ranji। अब यहाँ पर चैप्टर के आपको क्या-क्या पढ़ना है कि जो ranji है उसके साथ क्या होता है। Ranji had been less than a month in Rajpur when he discovered the pool in the forest. Ranji जो है वो एक लड़का है जिसको राजपुर में आए अभी एक महीने से भी कम हुआ है, लेकिन उसको फॉरेस्ट में ही एक तालाब देखने को मिला है, जंगल में एक तालाब देखने को मिला है ranji को। अब आगे क्या होता है, It was the height of summer and his school had not yet opened and having as yet made no friends in this semi hill station. अब जो ranji है ना, वो जब इस टाइम का दिखाया जा रहा है आपको कि जो गर्मी है वो बहुत ज़्यादा है, बहुत अपने चरम पर है, और साथ ही साथ जो स्कूल है ranji का, जैसे गर्मियों की छुट्टियाँ पड़ी होती हैं वैसे ही ranji की भी छुट्टियाँ चल रही थी, उसका स्कूल अभी नहीं खुला था। साथ ही साथ जो ranji था उसने कोई भी दोस्त नहीं बनाए थे अभी तक, और वो जो जगह थी वो क्या थी, एक सेमी हिल स्टेशन था, जैसे कि आधा हिल स्टेशन होता है, कुछ पहाड़ वगैरह होते हैं। He wandered about a good deal by himself into the hills and forests that stretched away interminably on all sides of the town. Interminably का क्या मतलब होता है, एंडलेसली, यानी कि पूरी तरीके से फैला हुआ। जो ranji है वो अकेले ही उन पहाड़ों के बीच में और जो वहाँ पे जितनी भी जगह बनी हुई थी एक सेमी हिल स्टेशन की तरह था, वहाँ अकेले ही घूमता रहता था। It was hot, very hot at that time of the year, और साल का ये वो वाला टाइम चल रहा था जब बहुत ज़्यादा गर्मी होती है। And Ranji walked about in his vest and shorts, his brown feet white with the chalky dust that flew up from the ground. The earth was parched, the grass brown, the trees listless, hardly stirring, waiting for a cool wind or a refreshing shower of rain.
अब जैसे कि आप इसको कैसे इमेजिन कर सकते हो, इस तरीके से आप इसको इमेजिन कर सकते हो कि बहुत तेज़ गर्मी है और जब गर्मी होती है तो जनरली बच्चे जो होते हैं वो किसमें घूमते हैं, शॉर्ट ट्राउज़र्स में या शॉर्ट्स में घूमते हैं और वेस्ट में घूमते हैं, ठीक है। तो ranji भी एक वेस्ट में और शॉर्ट ट्राउज़र्स में अपने बनियान में ही घूमता रहता था इधर उधर, ठीक है। और साथ ही साथ वो जो है नंगे पैर घूमता था, तो जिसकी वजह से क्या होता था, जितनी भी डस्ट वगैरह हो, होती थी। तो इसमें आपको क्या दिखाया गया है, एक नज़ारा देखने को मिल रहा है जहाँ एक सेमी हिल स्टेशन है और साल का वो वाला समय चल रहा है जिस दिन बहुत तेज़ गर्मी होती है। और जब गर्मियाँ चल रही होती हैं तो हमें पता है कि लू भी चलती है। जब लू चलती है तो क्या होता है, जितनी भी जो कच्ची सड़कें होती हैं सेमी हिल स्टेशन में, उनका क्या हाल हो रहा होता है, वो सारी की सारी जो सड़कें होती हैं उन पे जो भी वाइट चौकी डस्ट होती है वो उड़ने लग जाती है लू की वजह से। और ऐसे ही ranji जैसा एक लड़का और बाकी बच्चे, जो भी बच्चे इन गर्मियों के मौसम में निक्कर और वेस्ट में घूम रहे होते हैं नंगे पैर, उनके पैरों पर ये वाइट चौकी डस्ट लग जाती है और उनके जो ब्राउन फीट हैं वो वाइट हो जाते हैं। और साथ ही साथ जितनी भी ट्रीज़ होती हैं वो लिस्ट लेस हो जाती हैं। ट्रीज़ पर फ्रूट्स नहीं होते हैं, ट्रीज़ पर ग्रीनरी नहीं रह जाती है, ट्रीज़ बहुत मुश्किल से हिलती हैं, बहुत सन्नाटा हो जाता है और जितनी भी ग्रास होती है वो भी ब्राउन हो जाती है, सूख जाती है। फिर क्या है, waiting for a cool wind और a refreshing shower of rain. जितनी भी अर्थ है वो भी पार्श हो चुकी है, पार्श यानी कि बेक हो चुकी है, झुलस गई है गर्मी की वजह से, और ज़रूरत महसूस होती है कि एक अच्छी सी बारिश हो जाए, एक शॉवर ऑफ रेन आए जिससे सारी ग्रीनरी वापस आ जाए। And it was on such a day, a hot tired day, और एक ऐसा ही दिन आया जिस दिन बहुत तेज़ गर्मी थी, एक थका देने वाला दिन था। That Ranji found the pool in the forest, और उसी दिन ranji ने क्या देखा कि फॉरेस्ट में एक पूल है। The gentle had a the water had a gentle translucency, और देखने को क्या मिल रहा था कि जो पूल का पानी है वो ट्रांसलूसेंट है, ट्रांसलूसेंट यानी कि वो क्लियर है। And you could see the smooth round pebbles at the bottom of the pool, और आप क्या देख सकते थे, तालाब के नीचे जितना भी छोटे-छोटे पेबल्स या फिर छोटे-छोटे पत्थर इकट्ठे हो जाते हैं उनको आप झाँक कर पानी में से देख सकते थे। A small stream emerge from a cluster of rocks to feed the pool. अब उस पूल में पानी कहाँ से आता था, तो एक छोटी सी जो धारा होती है, जैसे नदियों में धारा होती है, ऐसे एक धारा होती थी जो कि बहुत सी चट्टानों के बीच में से निकल के आती थी और पूल के अंदर फिर सारा पानी आकर पड़ता था। ड्यूरिंग द मानसून, यानी कि जब बारिश वाला सीज़न आता है, जब मानसून आता है, this stream would be a gushing torrent. उस दौरान क्या होता है, ये जो स्ट्रीम होती है वो सारे के सारे पानी को एक, एक एकदम बहती हुई स्ट्रीम आती है और सारे के सारे पानी को पूल के अंदर लेके जाती है कैस्केड की तरह। कैस्केड का मतलब होता है एक एक करके सारा पानी जैसे कि एक वाटरफॉल से आता है उसी तरीके से उस पूल को भी फीड कर देता था। लेकिन समर के दौरान it was barely a trickle, यानी कि समर के दौरान ऐसा बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता था कि थोड़ा भी पानी जो है वो पूल को फीड करने के लिए आए। The rocks, however, held the water in the pool and it did not dry up like the pools in the plains. लेकिन जो पूल के अंदर जो चट्टानें मौजूद थी उन्हीं की वजह से ऐसा पॉसिबल था कि जो पूल था उसमें अभी भी पानी बचा हुआ था, क्योंकि जो रॉक्स थी वो अपने बीच में पानी को स्टोर करके रख लेती थी। ये ऐसे पूल्स की तरह नहीं था जैसे कि घास वाले मैदानों में होता है, वहाँ जब तालाब होते हैं तो गर्मी पड़ते ही वो तालाब सूख जाते हैं, लेकिन यहाँ ऐसा नहीं था, यहाँ अभी भी पानी था। When Ranji saw the pool, he did not hesitate to get into it. जैसे ही रांझी को वो पूल दिखा उसने ज़रा भी हिचकिचाहट नहीं दिखाई और वो चाह रहा था कि वो उस पूल के अंदर एक जंप लगा ले। He had often gone swimming alone or with friends when he had lived with his parents in a thirsty town in the middle of Rajputana desert. अब रांझी का क्या कहना है कि वो जो है वो बहुत बार स्विमिंग कर चुका है, अकेले भी, अपने दोस्तों के साथ भी, और जब वो अपने पेरेंट्स के साथ भी रहता था एक थर्स्टी टाउन में, थर्स्टी टाउन यानी कि जहाँ पर बहुत मुश्किल से बारिश होती थी, राजपुताना डेजर्ट के बीच में। There he had known only sticky muddy pools where buffaloes wallowed and women washed clothes. और वो जहाँ अपने पेरेंट्स के साथ पहले रहता था वो एक थर्स्टी टाउन था और वहाँ पर जो पूल हुआ करते थे वो मडी पूल्स हुआ करते थे। मडी पूल्स यानी कि उसका पानी मटमैला होता था और जो गायें भैंसें थी वो वहीं पर नहाया करती थी और जो औरतें थी गाँव वगैरह की वो वहीं पर आकर कपड़े धोया करती थी। He had never seen a pool like this, so clean and cold and inviting. उसने ऐसा पूल कभी नहीं देखा था जिसका पानी जो है वो क्लियर भी लग रहा था, ठंडा भी लग रहा था और वो रांझी को अपनी तरफ इनवाइट कर रहा था, उसको बुला रहा था। He leapt into the water, वो पानी के अंदर कूद गया। His limbs were supple, free of any fat, and his dark body glistened in patches of sunlit water. यहाँ पर रांझी जो था वो पानी में एकदम आराम से तैर रहा है। जो पानी था उसके अंदर सूरज की रिफ्लेक्शन भी पड़ रही थी, यानी जो सन होता है उसकी रिफ्लेक्शन भी पड़ रही थी, और साथ ही साथ जो रांझी था उसका बॉडी कलर था डार्क यहाँ पर, तो उसका बॉडी जो था वो चमक रहा था। रांझी जो था वो एक पतला सा लड़का था, उसके जो, अ, शरीर था उस पर इतना ज़्यादा फैट नहीं था। His limbs वर सप्पल, यानी कि उसकी जो टांगें थी और जो उसकी बाजुएँ थी वो सप्पल, सप्पल का मतलब फ्लेक्सिबल थी। The next day he came again to quench his body in the cool waters of the forest pool. अब अगले दिन उसको फिर से लगा कि यार आज भी आना चाहिए अपनी बॉडी को ठंडक पहुंचाने के लिए इस फॉरेस्ट पूल के ठंडे तालाब में। He was there for almost an hour, sliding in and out of the limpid green water or lying stretched out on the smooth yellow rocks in the shade of broad leaved sal trees.
अब यहाँ पर जो रांझी था वो पूल के अंदर भी मस्ती कर रहा था। वो जब दूसरे दिन भी आया तो जो पानी था वो साइड साइड में घास थी, वो कभी घास पे लेट जाता था, कभी जो येलो रॉक्स थी उनके ऊपर लेट जाता था। जैसे कि आप पिक्चर में देख रहे हैं कि जब वो थक जाता तो वो इन रॉक्स के ऊपर मज़े करने लग जाता और वो पूरी मस्ती में था। It was while he lay thus that he noticed another boy standing a little distance away staring at him in rather hostile manner. और फिर क्या हुआ, वो ऐसे ही लेटा हुआ था और उसने क्या देखा कि दूर एक लड़का खड़ा है जो उसकी तरफ देख रहा है और इस तरीके से घूर रहा है जैसे वो रांझी से पंगा लेना चाह रहा हो या वो रांझी को वहाँ पे आना उसको अच्छा ना लगा हो। The other boy was a little older than Ranji, और वो जो दूसरा लड़का खड़ा था वो रांझी से थोड़ा सा बड़ा था, थोड़ा सा लंबा भी था, थिक सेट यानी कि वो थोड़ा सा मस्कुलर था, वो रांझी के जितना पतला नहीं था, वो थोड़ा सा मोटा था। With a broad nose and thick red lips, और उसकी जो नाक थी वो भी चौड़ी थी, उसके लिप्स भी थिक थे। He had only just noticed Ranji and when you Ranji did not say anything the other called out, what are you doing here mister. अब रांझी ने अभी तक तो कुछ नहीं कहा, लेकिन वो रांझी को घूर रहा था, तो उसने रांझी को क्या कहा कि what are you doing here mister, कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो mister. Ranji, who was prepared to be friendly, was taken aback at the hostility of the other's tone. अब जो रांझी था वो पंगे लेने वालों में से नहीं था। रांझी एक अच्छा लड़का था, कोई भी ऐसा कोई उसको स्ट्रेंज दिखता था, जैसे कि वो लड़का भी आया तो उसने फ्रेंडली मैनर में ही बात करनी शुरू की। अब जो रांझी है उसने एक फ्रेंडली मैनर में आंसर किया कि यहाँ पर मैं स्विमिंग कर रहा हूँ, और उसने रांझी ने भी उसको इनवाइट करा कि तुम भी मेरे साथ ज्वाइन क्यों नहीं कर लेते, why don't you join me, I always swim alone. उसने कहा, जो दूसरा लड़का था उसने कहा कि मैं तो अकेले ही तैरा करता हूँ, this is my pool, I did not invite you here, कि ये तो मेरा पूल है और यहाँ मैंने तुम्हें नहीं बुलाया है, मैं तो अकेले ही तैरता हूँ। The stranger strode up to Ranji who still sat on the rock and planting his broad feet firmly on the sand. अब वो जो स्ट्रेंजर लड़का था जो सामने से आ रहा था वो मिट्टी के ऊपर धीरे धीरे से चल चल के आ रहा था और वो इस तरीके से गुस्से में चल कर आ रहा था, उसके चौड़े चौड़े पैर थे जो वो सैंड के ऊपर रख रहा था और इस तरीके से आ रहा था जैसे कि लगे कि वो आज तो मामले को रफा दफा करने आए हैं या ख़त्म करने आए हैं। वो क्या बोलता है, don't you know I am a warrior, I do I do not take replies from villagers like you. और वो कहता है क्या तुम्हें पता नहीं है कि मैं एक वॉरियर हूँ, मैं तुम जैसे विलेजर से, तुम जैसे गांव के बच्चों से बात तक नहीं करता हूँ, ना ही तुम्हारा जवाब दूंगा।
अब उसने कहा कि मैं एक वॉरियर हूँ। वॉरियर कौन होते हैं? जिन्हें योद्धा कहते हैं हिंदी में। और वो साथ साथ क्या कहता है कि I am a fighter, मैं एक फाइटर हूँ। So you like to fight with villagers said Ranji. तो रांझी क्या कहता है, क्या तुम्हें विलेजर्स के साथ यानी कि गाँव वालों के साथ लड़ना पसंद है? तो वो कहता है well I am not a villager, I am a fighter. तो यहाँ पर रांझी क्या कहता है कि मैं भी एक विलेजर नहीं हूँ, मैं भी एक फाइटर हूँ। I am a warrior, I am a fighter. तो वो बार बार वो जो लड़का था वो यही कह रहा था कि मैं भी एक वॉरियर हूँ, मैं भी एक फाइटर हूँ। They had reached an an impasse. One had said he was warrior, the other had proclaimed himself a fighter. There was a little else that could be said. तो अब यहाँ पर इम्पैस क्रिएट हो गया। इम्पैस यानी कि दोनों के बीच में बहस होने लगी और एक लड़ाई की तरह शुरू हो गया। One had said he was a warrior, एक कहता है कि मैं योद्धा हूँ और दूसरा खुद को एक फाइटर बताता है। There was little else that could could be said, यानी कि बहुत कुछ ही रह, कहने को नहीं रह गया था, दोनों जो है एक ही बात को बार बार किए जा रहे थे। तो यहाँ पर जो वो लड़का है, जो स्ट्रेंजर बॉय है, जो अपने आप को वॉरियर बता रहा है, वो रांझी को यहाँ पे धमकाना शुरू कर देता है और कहता है कि तुम्हें समझ में आ गया ना कि मैं एक वॉरियर हूँ। Feeling that perhaps this information had not penetrated Ranji's head, और इस तरीके से बोल रहा था जैसे कि उसको ऐसा लग रहा हो कि रांझी को ये बात समझ में नहीं आ रही है कि मैं एक वॉरियर हूँ। I have heard you say three times replied Ranji. Ranji ने कहा कि मैंने सुन लिया है और ये बात तुम तीन बार कह चुके हो। Then why are you not running away? तो वो लड़का कहता है फिर तुम भाग क्यों, भागते क्यों नहीं हो? I am waiting for you to run away. I will have to beat you said the stranger, assuming a violent attitude, showing Ranji the palm of his hand. अब यहाँ पर वो जो लड़का है वो रांझी, वो क्या कहता है, रांझी को और ज़्यादा धमकाता है। वो कहता है कि मैं चाह रहा हूँ कि तुम यहाँ से भाग जाओ, तुम यहाँ से चले क्यों नहीं जाते हो। और उसका एटीट्यूड जो है वो और ज़्यादा वॉयलेंट हो जाता है, और ज़्यादा लड़ाई वाला हो जाता है और वो रांझी को हाथ दिखाने लगता है जैसे कि वो रांझी को मारना चाहता हो। फिर वो क्या कहता है, I am waiting to I am waiting to see you do it said Ranji. अब जो रांझी है ना वो भी आ, कम नहीं है, वो क्या कहता है कि मैं भी देखता हूँ तुम क्या करते हो। तो फिर दूसरा लड़का क्या कहता है कि you will see me do it, कि तुम देख भी लोगे कि मैं तुम मैं तुम्हें क्या कर सकता हूँ। और जो रांझी है वो वेट कर रहा होता है। The other boy made a strange hissing sound, और जो दूसरा लड़का है वो और ज़्यादा गुस्से में आ जाता है, अजीब अजीब सी आवाज़ें निकालने लगता है। They started each other in the eye for almost a minute, they stared each other in the eye for almost a minute, यानी कि वो एक दूसरे को एक मिनट तक के लिए घूरते रहते हैं। Then the warrior slapped Ranji across the face with all the force he could muster. अब वो जो योद्धा लड़का है जो कह रहा है कि मैं एक वॉरियर हूँ, वो क्या करता है, रांझी के फेस पर स्लैप मार देता है, उसको थप्पड़ मार देता है। जितनी भी फोर्स होती है उसके साथ वो रांझी को थप्पड़ मार देता है। रांझी स्टैगर, और जो रांझी था वो एकदम से हिल गया, उसको ऐसा लगा कि उसको चक्कर आ रहे हैं। There were thick red finger marks on his cheek, और जब रांझी ने ये नोटिस किया तो उसके जो चीक्स थे उस पर रेड कलर के फिंगर मार्क्स छप चुके थे, थप्पड़ के निशान छप गए थे। There you are exclaimed his assailant, will you be off now. अब वो जो लड़का है वो और ज़्यादा पंगे ले रहा है, वो कह रहा है कि देखो तुम्हारे साथ क्या हुआ, अभी भी नहीं जाओगे। For answer Ranji swung his arm up and pushed a hard bony fist into the other's face. अब यहाँ पर जो रांझी है वो भी उसको रिवेंज लेना चाहता था, वो भी बदला लेना चाहता था। उसने अपनी क्या करा, अपनी आर्म को उठाया और जो वो रांझी था वो कैसा लड़का था, एक पतला सा लड़का था, तो उसने भी अपनी बोनी फिस्ट को उसके फेस पर मारने की कोशिश की एक पंच की तरह। And then they were at each other's throats, swaying on the rock, tumbling on the sand, rolling over and over, their legs and arms locked in a desperate violent struggle, gasping and cursing, clawing and slapping, they rolled into the shallows of the pool. अब तक हमने क्या देखा कि जो वॉरियर था उसने रांझी को थप्पड़ मारा और जो रांझी था उसने भी कोशिश की कि वो अपने फिस्ट से फोर्स के साथ उसके फेस पर मारे और अपना बदला ले। अब जो लड़ाई थी वो और ज़्यादा आगे पहुंच गई थी। वो दोनों एक दूसरे का गला पकड़ रहे थे, वो जितनी भी रॉक्स थी उस पर झूलने लग रहे थे, रेत पर लोट-पोट होने लगे, ठीक है, बार बार चक्कर खा रहे थे, एक दूसरे के बाजुओं से एक दूसरे को फोर्स लगा के पुश कर रहे थे और इस तरीके से जो उनकी लड़ाई थी वो बढ़ती चली गई। यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं जैसे कि इम्पैस। इम्पैस का मतलब होता है डेडलॉक। डेडलॉक का मतलब एक ऐसी पोजीशन में आ गए थे जहाँ अब उनकी लड़ाई जो है वो रुक नहीं सक रही थी, इस तरह की पोजीशन में वो आ गए थे। तो ये जो वर्ड्स हैं ये इंपॉर्टेंट हैं, आपको इनको याद करना है। मैंने जितने भी अभी ट्रांसलेट किया है उसमें इन वर्ड्स की हिंदी आपको बताई है। तो आप इस पिक्चर से देख सकते हैं कि उनकी जो फाइट थी वो यहाँ तक पहुँच गई है। Five minutes of frenzied unscientific struggle, neither boy had emerged victorious. Their bodies heaving with exhaustion, they stood back from each other, making tremendous efforts to speak. अब पाँच मिनट तक इसी तरीके से एक दूसरे को जकड़े हुए क्या हुआ, उनका जो स्ट्रगल था वो अनसाइंटिफिक रहा, यानी कि कोई फ़ायदा नहीं हुआ उनके लड़ने का। दोनों में से कोई भी जो लड़का था वो नहीं जीता। Their bodies heaving with exhaustion, यानी कि उनके अब सांस फूलने लगी थी, उनको अब थकावट होने लगी थी, वो एक दूसरे को अब छोड़ने की कोशिश कर रहे थे और दोनों ही कोशिश कर रहे थे कि एक दूसरे को अब, अ, मुंह से बात करके एक दूसरे के साथ लड़ाई करें। Now now do you realise I am a warrior, gasped the stranger. और अब उस स्ट्रेंजर ने कहा कि क्या अब तुम्हें समझ में आया कि मैं एक वॉरियर हूँ? फिर रांझी भी कहता है क्या तुम्हें समझ में आया कि मैं भी एक फाइटर हूँ? They gave a moment's consideration to each other's answer, and in that moment of silence there was only their heavy breathing and the rapid beating of their hearts. और जैसे लड़ाई के बाद हो जाता है ऐसा ही दोनों का हाल हो रहा था। दोनों थक भी गए थे, एक दूसरे दोनों की हार्ट बीट भी तेज़ हो गई थी और साथ ही साथ जो दोनों ही थे, दोनों ही बच्चे बहुत ज़्यादा हाँफ रहे थे। फिर क्या होता है, वो वॉरियर ranji को क्या कहता है कि then you will not leave the pool. वो ranji को कहता है कि ठीक है, मुझे समझ में आ गया है कि तुम तालाब को छोड़ के नहीं जाने वाले हो। फिर ranji भी कह देता है yes I will not leave it, मैं यहाँ से कहीं नहीं जाऊँगा। Then we shall have to continue the fight said the other. फिर वॉरियर ने कहा कि ठीक है, फिर तो हमें इस लड़ाई को जारी रखना होगा। फिर ranji ने कहा ठीक है, ऑल राइट, क्योंकि उसको कोई भी प्रॉब्लम नहीं थी। But neither boy move neither took the initiative. लेकिन दोनों में से कोई भी बच्चा जो है वो हिला तक नहीं और किसी ने दोबारा लड़ाई शुरू करने की कोशिश भी नहीं की। The warrior had an inspiration. लेकिन वो जो वॉरियर था उसके अंदर एक इंस्पिरेशन थी, क्योंकि वो पहले से ही ranji से पंगे लेना चाहता था, इसीलिए वो लड़ाई को और ज़्यादा आगे कंटिन्यू करना चाह रहा था। We will continue the fight tomorrow he said. फिर उसने ranji को क्या कहा कि हम कल अपनी लड़ाई को जारी रखेंगे। If you dare to come here again tomorrow we will continue this fight. कि अगर तुम में हिम्मत हुई मुझसे लड़ने की तो क-, कल तुम यहाँ पर दोबारा आना, हम इस फाइट को कंटिन्यू करेंगे। And I will not show you mercy as I have done today. और मैं कल तुम पर इतनी दया नहीं खाऊंगा जितनी मैंने आज तुम पर दया दिखाई है। दया means mercy. I will come tomorrow said ranji, I will be ready for you. तो ranji भी कहता है कि ठीक है, मैं भी कल आऊँगा और मैं भी तुम्हारे लिए रेडी रहूँगा। They turned from each other then and going to their respective rocks put on their clothes and left the forest by different routes. फिर दोनों ही अलग-अलग रास्ते चले गए। ranji ने अपने कपड़े उठाए और पहने और वो जो वॉरियर था उसने अपने कपड़े उठाकर पहने और दोनों ही अलग-अलग रास्तों से फॉरेस्ट के अपने-अपने घर चल दिए। तो यहाँ पर आ जाते हैं comprehension चेक के क्वेश्चंस। तो अभी तक जितनी भी वीडियोस मैंने बनाई हैं, मैं उनमें जितने भी comprehension चेक के क्वेश्चंस हैं वो अलग से एक वीडियो में हम डिस्कस करते हैं सभी क्वेश्चन answers के साथ। और आई होप आपको इस चैप्टर का part1 क्लियर होगा। part2 का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा और आपको सब्सक्राइब ज़रूर करना है ताकि साइंस और english के जितनी भी वीडियोस हैं वो आपको जैसे ही आए वैसे ही मिल जाएं। Thanks for watching.